दोस्तो स्वागत है आपका एक बार फिर से आपकी यूटूब चैनल G.S.S.PARK में दोस्तो मैं लेकर आई हूँ आपके लिए करेंट अफेर्स के कुछ कोश्चन्स दोस्तो बाकी अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज इसे जरूर सब्सक्राइब करें वीडियो को देखने के बाद लाइक जरूर करें और दोस्तो बाकी जो भी आपको इन्फॉर्मिशन लेनी है दोस्तो तो स्टार्ट करते हैं हाल ही में किस राज ने अपना 57 वा राज दिवस मनाया दोस्तो पहला कोशन है कि हाल ही में किस राज ने अपना 57 वा राज दिवस मनाया दोस्तो इसका आंसर है नागा लेंड ने अपना 57 वा राज दिवस मनाया दोस्तो यह सोलवा राज बन सबसे बड़ा सहर है आपका दीवापूर और नागा लेंड में 12 जिले हैं अंग्रेजी भासा यहां बोली जाती है राजपल इसके आरन रवी हैं दोस्तों नागा लेंड के और भासा मैंने आपको बताई है कि अंग्रेजी भासा बोली जाती है सबसे बड़ा सहर दीमापूर है और सोलवार राज बना था दोस्तों 1963 सेट में तो पहला कोशन आए होप आपको क्लियर हो गया होगा नेक्स्ट कोशन स्टार्ट करते हैं कि अल्प संख्यक अधिकार दिवस का मनाया जाता है अल्प संख्यक अधिकार दिवस दोस्तों आपका 18 दिसंबर को अल्प संख्यक अधिकार दिवस मनाया जाता है इसका आंसर भी मैंने या नूट किया है वगल में कि अल्प संख्यक अधिकार दिवस अल्प संख्यकों को उनका अधिकार दिलाने के लिए जो दिवस मनाया ज दोस्तों कि हाल ही में किस अभीनेता को नाडा का ब्रेंड अमबैस्डर बनाया गया है सुनील सिट्टी दोस्तों हाल ही में किस अभीनेता को नाडा का ब्रेंड अमबैस्डर बनाया गया है तो नाडा का ब्रेंड अमबैस्डर बने है दोस्तों सुनील सिट्टी नाडा का स्थापना दोस्तो 2005 में हुई थी 24 नवंबर को 24 नवंबर को नाडा की स्थापना हुई थी 24 नवंबर 2005 दोस्तो 24 नवंबर 2005 को नाडा की स्थापना हुई थी National Anti-Doping Agency इसका है और दोस्तों मुख्याला इसका है देली में देली में इसका दोस्तों मुख्याला है देन नेक्स्ट कोशन पर आते हैं दोस्तों कि हाली में भारत के हाली में भारत के थल सेना प्रमुख किसे चुना गया और दोस्तों नाडा का मैंने आपको बताया है जो तो नवीन अगरवाल इ कि हाल ही में भारत के नए थल सैना प्रमुख किसे चुना गया कोश्चन को ध्यान से सुनिएगा दोस्तों कि हाल ही में भारत के नए थल सैना प्रमुख किसे चुना गया मनोज मुकंद को दोस्तों थल सैना प्रमुख चुना गया 31 दिसंबर 2019 को जनरल विपिन रावत रिटार ैंट हो रहे हैं और उनकी जंगे पर आपका Madam that I like the ड्वाई सेन परमुक से बताती हूं आपको कि बाईू सेन अध्यक्छ कौन है दोस्तोँ ऑर्क्यस भधोर्या हमने भाईूससेनः अध्यक्छ कोन है और नॉससेन है आपके नौसेना इतक दोस्तों लिख दू में आपे और I think वीडियो में आएगा नहीं कटिंग हो जाएगा कि आपका थलसेना अध्यक्ष का तो आप याद हो गया होगा आपको थलसेना का है मनोज मुकुंद और बायू सेना का भी बताया दोस्तों तो I hope लिख तो नहीं सकती हूँ नेक्स टाइम पे हम लोग थोड़ा सा स्पेस छोड़ेंगे कि लिख सकें तो बायू सेना ध्यक्ष का बता देती हूँ लिख लेजिए कि RKS बदोरिया और आपका नौ सेना ध्यक्ष है आपका करंबीर सिंग नेक्स कोशन स्टार्ट करते हैं दोस्तों आपका कि हाल ही में 2019 में किस सिख गुरू का 550 प्रकास गर्थ बनाया गया धान से सुनिएगा कि 2019 में किस सिख गुरू का 550 प्रकास गर्थ बनाया गया गुरू नानक सिख गुरू हैं दोस्तों उनका 550 वा गर्थवन बनाया गया गुरु नानक का जनम हुआ था आपका 1469 में का जनम हुआ था तलवडी सेखपूर में हुआ था दोस्तो लेकिन जिसको बर्तमान में पाकिस्तान का वा ननका साहिब जंगय है उसका नाम बर्तमान में जो नाम है ननका साहिब है तो आपको तुस्तो याद हो गया होगा कि 2019 में किछ जहदाध सीनल से संबदित थे धावक से संबदित थे वह वहल ही निधना में होएं। पीटर स्नेल किस खेल से संब्द है धावक से हो 1938 में दोस्तों इनका जनम हुआ था 2019 में इनकी मृत्यू हुई थी रणिंग दोस्तों रणनर फास्ट रणन थे यह दो बार उलम्पिक भी जीते हैं दोस्तों यह The next question है कि IPL 2020 में सबसे महंगे खिलाडी कौन बिके दोस्तों question को ध्यान से सुनिएगा कि IPL 2020 में सबसे महंगे खिलाडी कौन बिके पैंट कॉमिन्स दोस्तों जो सबसे महंगे बिके हैं 15 करोड़ 50 लाख में दोस्तों कोलकाटन नाइट राइडर से इनको खरीदा है और यह ऑस आऊस्ट्रेलिया के उसरी प्लेयर है और कोलकातन नाइट राइडर इनको खरीदा और दूसरे नमबर पे गले मैक्स ब o ने दोस्तों किंग्स 11 पंजाबने खरीदा हैं दस करोड़ 55 लाख में दोस्तों सबसे महंगे ьяकोन है तो भारती है में सबसे महेंगे भारती लाड़ीय हमारे। उन में सबसे महेंगे प्यूच चाबला को खरीता गया 6 करोड 75 टरलाइट में दोस्तो चेन नहीं सूपर किंग्स ने इसको खरीदा हैह drugs mix the next question है आपका एड़ चुशन की हाल ही में किसने दच्छड ACI साहित में DSC पुरुसकार 2019 को जीता दोस्तों अमिताब बाग्ची है दोस्तों उन्होंने 2019 का दच्छडे C.I.E. DSC प्रोषकार जीता है दोस्तों 1969 में दोस्तों 2011 में यह है मिलना स्टार्ट हुआ तो जो प्राइज है 2011 में DSC प्राइज है DSC प्राइज फोर साउथ हेसिन लिटेचर है दोस्तों तो 2011 में यह पहली वार मिला था और अभी इसको 2019 में DSC प्रोषकार अमिताब बाबची ने जीता है दोस्तों फिल देन लास्ट नहीं नाइन्थ कोश्चन है दोस्तों अगला कोश्चन आपका कि 66 दादा साहे फाल के प्रोषकार किसे दिया गया 66 दादा साहे फाल के प्रोषकार दोस्तों अमिताब बच्चन को दिया गया दोस्तों 66 दादा साहे फाल के प्रोषकार आपका अमिताब बच्चन को दिया गया लेकिन पहली बार दोस्तों यह 1969 में पहली बार जब दादा साहे फाल के प्रोषकार को भारतिय बॉली बॉलते हैं बारतीय कलाकार हैं इनको दिया जाता है इनको पुरुसकार या दिया जाता है दादा साहिव फाल के पुरुसकार then last question है दोस्तों अपना 10 question कि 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 स्राज को 2019 विश्व आवास पुरुसकार परदान किया गया है दोस्तों question last द्यान से सुनिएगा कि किस राज को 2019 विश्व आवास पुरुसकार प्रदान किया गया उडिसागों दोस्तों यह पुरुसकार प्रदान किया गया से UK स्थित संगटन बैल के बिटेट द्वारा प्रदान किया गया था दोस्तों तो दसों question के answer मैंने आपको अच्छे से बता दिये और यह काफी important है यह सारे आपको दिसंबर के question दिये जा रहे हैं कुछ नमेंबर के भी क्यूंकि current का जब भी एक्जाम होगा तो दो थीन महीने पुराने ही सारे करेंट के question mostly पूछे जाते हैं तो नमेंबर दिसंबर और अब जैनवरी तो आएगी दोस्त के और questions आएगे दोस्तों तो आपको दसों questions समझ मे आए हुए मैं जल्दी से एक बार फिर से repeat कर रही हूँ आपको कि हाली में किस राज ने अपना 57 वा राज दिवस मनाया नागा लेंड ने अपना 57 वा राज दिवस मनाया रांगा रेंड की दोस्तों राजधानी है कोहिमा then next question है कि अलप संक्यक अधिकार दिवस कम मनाया जाता है अलप संक्यक अधिकार दिवस 18 दिसंबर को मनाया जाता है direct questions के answer बोल रही हूँ दोस्तो explanation मैंने पहले दे दिया है आप सीधे सीधे answer सुन लीजिए नोट कर लीजिए then next question है हाली में कि सविनेता को नाडा का ब्रेंड अमेज़र बनाया गया है दोस्तों सुनील सेटी को नाडा का ब्रेंड अमेज़र बनाया गया है The next question है कि हाली में भारत की नए थल सेना प्रमुख किसे चुना गया Manoj Mukund को दोस्तों नए थल सेना प्रमुख चुना गया The next question है दोस्तों कि हाली में 2019 निम्न मैसी किस सिख गुरू का 550 वा प्रकासगर्थ बनाया गया गुरु नानक सिख गुरु का 550 पर प्रकासगर्थ बनाये गया The next question है कि हाले में निधिन हुए Peter Snail किस खेल से संबंदे थे धावक दोस्तों और Peter Snail का देथ हुई है 2019 में और 1938 में इनका जनम हुआ था 1938 से 2019 The next question है IPL 2020 में सबसे महगे खिलाडी कौन बिके है परेंट कॉमेंस दोस्तों सबसे महगे खिलाडी बिके है The next question है आली में किसने दच्छड ACI साहत में DST पुरुसकार 2019 जीता है Amitabh Bakshi ने दोस्तों यह पुरुसकार जीता है And then 66 भा दादस आफाल के पुरुसकार किसे दिया गया है अमिता बच्चन को दोस्तों यह पुरुसकार दिया गया है किस राज को 2019 विश्व आवास पुरुसकार प्रदान किया गया उड़ी सागो दोस्तों तो दोस्तों यह 10 कोश्चन्स थे काफी इंबड़न है नोट कर लीजे स्ट्रीन शॉट ले लीजे आप कोश्चन्स का आंसर आप आपको याद हो गए होंगे बाकी आप टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं जीएस स्पार्क से दोस्तों मैंने आपको बताया है और कोई भी प्राब्लम हों तो आप उनसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं सर से तो थैंक्स पॉर वाचिंग वीडियो